देश में लोकसभा चुनाव खत्म हुए, नतीजे भी सामने आ गए हैं, लेकिन Karakat सीट को लेकर चुनाव के दौरान खूब चर्चाएं हुई। वजह थी भोजपुरी के पावर स्टार कहे जाने वाले Pawan Singh का चुनाव लड़ना। निर्दलीय चुनाव लड़े और पहले तो उन्हें bjp से टिकट मिली, लेकिन टिकट वापस लौट आकर के Pawan Singh ने निर्दलीय चुनाव लड़ने का फैसला किया और क्या खूब चुनाव लड़ा। उनकी तारीफें जो है वो हो रही है, क्योंकि निर्दलीय चुनाव लड़के Pawan Singh ने सबको चौंकाया और दूसरे नंबर पर रहे और जो NDA के प्रत्याशी उपेंद्र कुशवाहा थे वो तीसरे नंबर पर चले गए। Pawan Singh को खूब सारे वोट आए, लेकिन अब चर्चाएं जो है वो ये भी होने लगी है कि Pawan Singh की वजह से NDA को कई सीटों का नुकसान हुआ है। हम उस, इस पूरे मामले को समझेंगे। हमारे साथ वरिष्ठ पत्रकार Arun Pandey सर हैं। सर, Pawan Singh ने तो सिर्फ Karakat में चुनाव लड़ा, अच्छी खासी उनकी परफॉर्मेंस भी रही, लेकिन अब ये क्यों चर्चा होने लगी है कि Pawan Singh ने तीन चार सीटों पर नुकसान कर दिया bjp को?
देखिए, अभी Pawan Singh भोजपुरी के भोजपुरी फिल्मों के स्टार माने जाते हैं, तो है ही। अब Pawan Singh की चर्चा करूं, इसके दो लाइन और भी कह देना बिहार के लिए बहुत ज़रूरी है कि बिहार की इस अठारहवीं लोकसभा के चुनाव में Pawan Singh की तरह दो और निर्दलीय उम्मीदवारों ने जलवा बिखेरा। एक तो पप्पू यादव थे जो पूर्णिया से निर्दलीय ही जीत गए, वहाँ उन्होंने सच पूछिए वहाँ कोई हारा है तो लालू प्रसाद हारे हैं और तेजस्वी यादव हारे हैं, जीत गए वो। अब वो कांग्रेस का कैंडिडेट कांग्रेस पार्टी का विलय बनाया और उनको टिकट नहीं होना, फिर भी लड़े और जीत गए हैं। दूसरी सीट थी सिवान की, जहां हिना साहब लड़ रही थी, राजद का टिकट ऑफर था, वो स्वीकार नहीं की, वहां लड़ी। और देखिए वहां तो पूर्णिया में जो राजद का कैंडिडेट है उसकी जमानत जब्त हो गई बीमा भारती की, विधायकी छोड़कर गई थी वो। और उसी तरह से देखिए वहाँ क्या हुआ, सिवान में हिना साहब जो हैं वो राजद की टिकट स्वीकार नहीं की, वो लड़ी वहाँ और मुकाबला हुआ वहाँ, jdu जीत गया। प्रयोग नीतीश जी का सफल रहा कि कविता सिंह को की जगह वहाँ विजय लक्ष्मी को दिया था, वो जीत गई। और वहाँ भी राजद का जो कैंडिडेट बिहार विधानसभा के पूर्व स्पीकर थे वो तीसरे नंबर पे चले गए। आपने Pawan Singh की चर्चा की, बिल्कुल सही बात है। उपेंद्र कुशवाहा यहाँ बिहार में कुशवाहा के दिग्गज नेता माने जाते हैं, केंद्रीय मंत्री रह चुके थे, पार्टी बनाई थी अभी राष्ट्रीय लोक मोर्चा, उसके अध्यक्ष थे। और ये तय दिख रहा था कि भाई jdu ने नीतीश जी तो उनके लिए अपनी सीट जो सिटिंग एमपी महाबली सिंह को बेटिकट करके दिया था। अब वो वहाँ लड़ाई थी राजा राम सिंह माले से, दो कुशवाहा लीडर के बीच में आ गए Pawan Singh. Pawan Singh के आते ही खेल बिगड़ गया और उपेंद्र कुशवाहा की हालत क्या हुई, तीसरे नंबर पर चले गए, वहाँ मुकाबले में भी नहीं रहे।
लेकिन चर्चा हो रही है कि शाहाबाद की सीटों पर
यही कह रहे हैं अभी, यही बात मैं कह रहा हूँ। देखिए एक और पृष्ठभूमि है, पूरे शाहाबाद जिले में विधानसभा के चुनाव में भी राजद और माले का जलवा देखने को मिला था। एक सामी गरीब गुरबा वंचित ये जो वर्ग होता है ना, ये सब माले उसी के बीच बैठ रही है और राजद भी पिछड़ों की राजनीति करने वाली पार्टी है।
हम्म।
तो एक जो स्ट्रांग कॉम्बिनेशन मिला तो विधानसभा के चुनाव में भी माले को बारह सीटें मिली थी। अब इस चुनाव में जब अभी देखा आपने कि न सिर्फ Karakat आरा दो लोकसभा की सीटें माले को अभी हाथ लगी और Pawan Singh के चुनावी जंग में कूदने से औरंगाबाद, औरंगाबाद देखा नहीं अपने वो वहाँ bjp के राजपूत ही कैंडिडेट थे, हार गए वो।
हम्म, हार गए।
कुशवाहा ने वहाँ, हाँ वो कुशवाहा कैंडिडेट थे वो जीत गए।
मिनी चित्तौड़गढ़ ढह गया।
अब आइए Karakat में भी आपने देखा कि वहाँ कुशवाहा कैंडिडेट हैं राजा राम सिंह माले के, वो जीत गए। वहाँ भी खेल बिगाड़ दिया Pawan Singh ने। आरा में, आरा में भी देख लीजिए, आरा में भी वहाँ राजकुमार सिंह केंद्रीय मंत्री हैं, पर फॉर्मर एमपी कह रहे थे, वो भी क्या हालत हुई वहाँ।
जहानाबाद।
सुदामा प्रसाद हैं माले के, उन्होंने हरा दिया। वहाँ भी Pawan Singh का रोल रहा। ठाकुरों ने वोट नहीं दिया, ब्राह्मण्स भी उदासीन थे और खुद राजकुमार सिंह का जो बॉडी लैंग्वेज है ना, इसके कारण वहाँ आम कार्यकर्ता आम लोग भी नाराज थे। उसका असर वहाँ बक्सर में भी रहा कि बक्सर में भी देखिए सुधाकर सिंह जीत गए। अब वो प्रधानमंत्री की कंस्टिट्यूंसी वाराणसी से सटा है ना बक्सर, एक प्रयोग की थी भाजपा कि केंद्रीय मंत्री अश्विनी चौबे को बेटिकट करके मिथिलेश तिवारी को वहाँ बिहार का मुंह देखना पड़ा। तो Pawan Singh का शाहाबाद में इस बार जो रंग दिखा, हाँ जहानाबाद भी हार गई, NDA हार गया वहाँ।
जहानाबाद की सीटें बिहार के।
तो वहाँ jdu के थे चंद्रवंशी चंद्रेश, वो हार गए, वहाँ राजद को वो सीट हाथ लगी।
सुरेंद्र यादव जी थे।
हाँ तो Pawan Singh ने चार पांच कंस्टिट्यूंसी में तो खेल बिगाड़ ही दिया NDA का। तो इसलिए आपने ठीक ही कहा कि Pawan Singh खुद तो नहीं जीते, लेकिन चार पीस NDA को नुकसान हो गया और वो bjp के तो बागी उम्मीदवार थे ना, और वो आसनसोल से उन्हें टिकट मिला था शत्रुघ्न सिन्हा के खिलाफ, वो लड़ने से मना कर दिया।
चार पांच सीटों पर हरा दिया।
देखिए शत्रुघ्न सिन्हा जीत गए वहाँ और Pawan Singh ने यहाँ खेल बिगाड़ दिया। हालांकि प्रधानमंत्री के Karakat जाने के दो दिन पहले Pawan Singh को bjp से निकाला गया था, निष्कासित किया गया था। एक सप्ताह पहले से आर के सिंह बयान दे रहे थे, इसका भी खमियाजा भुगतना पड़ा उन्हें कि Pawan Singh को आप निकालिए पार्टी विरोधी। तो Pawan Singh खुद जीते नहीं, निश्चित रूप से बिहार में चार पांच कंस्टिट्यूंसी में NDA का उन्होंने खेल बिगाड़ दिया। और शाहाबाद में तो विधायक माने एमएलए चुनाव से लेकर एमपी चुनाव तक में तो माले और राजद की जो गठबंधन बड़ा जलवा दिखाया है।
गठबंधन है। ठीक। तो देखिए, भोजपुरी के पावर स्टार कहे जाने वाले Pawan Singh ने निर्दलीय ही bjp से बागी होकर NDA को चार से पांच सीटों पर चुनाव हरा दिया और अपना पावर दिखाया है। हमारे साथ वरिष्ठ पत्रकार Arun पांडे सर थे। अनिकेत कुमार, Bihar Tak, पटना।